अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मेरा late night कुछ खाने को दिल चाह रहा था तो मैंने उठ के फ्रिज में चेक किया कि शायद मुझे कुछ खाने के लिए मिल जाए, तो वहाँ पे मुझे ब्रेड और shami kabab बने हुए नज़र आए। shami kabab हम लोग ना पहले से ही बना के ना फ्रीज़ कर देते हैं ताकि अगर कुछ खाने के लिए ना मिले तो हम इन shami kabab को फ्राई करके खा लें रोटी के साथ या वैसे ही sandwich वगैरह बना के। फ़िलहाल यहाँ पर मैं इनका sandwich बनाने लगी थी। मैंने एक अंडा लिया, इस इसमें शामी को डिप करके उसको फ्राई कर लिया और फिर बाद में जो अंडा इस बचा था ना इसमें मैंने वो प्याज मिर्ची टमाटर डाल के ना इनका ऑमलेट बना दिया। ब्रेड के तीन स्लाइस लेके ना इनको इन पर ऑयल लगा के इनको लाइट ब्राउन सा कर लिया। इनको लाइट ब्राउन करने के बाद एक स्लाइस पे मैंने वो मायोनीज़ लगाई और एक साइड पे मैंने केचप लगाई और मायोनीज़ वाले स्लाइस पे ना मैंने shami kabab रख के ना इसको अच्छी तरह से ऊपर फैला दिया shami kabab को। केचप वाले स्लाइस को ना ऊपर रख करना उसकी साइड दूसरे वाली जो साइड थी उसके ऊपर मायोनीज़ लगा के ना उसके ऊपर सारा आमलेट रख दिया। फिर जो दूसरे वाला स्लाइस था ना उसके ऊपर भी मैंने जो है ना सारी केचप लगा के ना उसको ऊपर रख दिया। तो इस तरह से जल्दी से हमारा जो है ना sandwich बन गया था। अब ये खाने के लिए तैयार है। अब इसको बीच में से ना मैंने दो हिस्सों में काट लिया और ये एक मैंने अपनी mama को दे दिया और एक मैंने ख़ुद खाया और बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। आप भी इस तरह की जो है ना छोटी छोटी सी चीज़ें बना के ना फ्रिज में रख लिया करें ताकि जब भी रात को late night crvaing हो, किसी का खाना खाने को कुछ दिल करे तो वो जल्दी से इस तरह की चीज़ें बना ले और खाए। असल में ना हमारे घर में जो है ना सोने की रूटीन वो रात के ग्यारह बारह बजे तक का है हम लोग सोते हैं और जो खाना है ना रात का वो हम लोग तकरीबन छः साढ़े छः बजे तक खा लेते हैं। तो जिसकी वजह से हमें जो है ना late night ज़रूर भूख लग जाती है। तो हमारे हमें होता है कि हमें हमारे पास ना कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हो जो हम खा लें। हर टाइम तो बाहर से चीज़ें नहीं मंगवाई जा सकती ना, इसलिए हम लोगों ने कुछ खाने पीने का इंतज़ाम जो है ना घर में रखा होता है। तो हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। फ़ी अमान अल्लाह।